आज के इस वीडियो में हम डिज़ाइन करेंगे एक सुंदर सा अनारकली, जिसके लिए मैंने ये बांधनी वाला प्रिंट लिया है ब्लैक एंड वाइट में, और इसके ऊपर ना छोटे छोटे गोल्डन डॉट्स हैं, तो मैंने गोल्डन कलर की ही laces ली हैं इसके ऊपर लगाने के लिए। इसके साथ ही मैंने ब्लैक कलर की एम्ब्रॉयडरी वाली लेस ली है, जिसके ऊपर गोल्डन कलर की कढ़ाई हो रखी है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि इस लेस के ऊपर दोनों तरफ सिलाई लगी हुई है ब्लैक कलर में, जो कि बिल्कुल भी फिनिशिंग से नहीं लगी हुई। तो सबसे पहले मैं इस सिलाई को निकाल लूँगी और उसके बाद ही मैं इस लेस को अटैच करूँगी अपने कुर्ते के ऊपर। ये देखिए, दोनों तरफ से मैं सिलाई को खोल लूँगी, जिससे कि लेस में ज़्यादा फिनिशिंग आएगी और बनने के बाद डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो सिलाइयाँ खोलकर मैंने लेस को अच्छे से प्रेस कर लिया है और कुर्ती के योक पर मैंने गला पहले से ही बना के रखा है। मैंने यहाँ पर हल्का सा राउंड वी शेप गला बनाया है, आप चाहें तो राउंड शेप गला भी बना सकते हैं। अब इस लेस को इस तरह से मैं गले के साथ साथ अटैच करूँगी। इस तरह की laces थोड़ी बहुत बेंड हो जाती हैं तो हल्की सी गुलाई वाले गले पर आसानी से लग जाती हैं। अब इस तरह से सेंटर में हम इसको सीधा सीधा लगाएंगे लेस को। अब इसकी दूसरी किनारे पर भी सिलाई लगाएंगे और इसे अच्छे से अटैच करेंगे इस तरह। बिल्कुल सफाई से हमें ये लेस लगानी है और लेस लगाने के बाद हम इसको अच्छे से पानी लगा के प्रेस भी कर लेंगे। अब हम दूसरी तरफ लेस लगाएंगे, बिल्कुल इसी तरह जैसे हमने एक तरफ लेस लगाई थी। और यहाँ से हम एक सीधी लाइन भी लगा देंगे लेस की, जिससे कि फ्रंट पैनल भी बन जाएगा। ये देखिए, जब भी आपको थोड़े गोलाई वाले गले पर laces लगानी है तो बहुत ज़्यादा चौड़ी चौड़ी laces मत लीजिएगा, क्योंकि वो फिर घूम के लगने में मुश्किल होती हैं। तो इस तरह मैंने यहाँ पर एक लेस लगा ली। अब इसके साथ साथ मैं एक और लेस अटैच करूँगी। ये देखिए, इस तरह की लेस भी आपको बाज़ार में इजीली मिल जाएगी और ज़रूरी नहीं है कि आपको ऐसी ही laces लगानी है। Laces आप अपनी पसंद के हिसाब से डिफरेंट टाइप की ले सकते हैं। इसकी किनारी पर मैं लाइट गोल्डन कलर की लेस अटैच कर रही हूँ। दोनों किनारियों पर हमें laces को अटैच कर देना है और कुर्ती का फ्रंट बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह मैंने दूसरी तरफ भी लेस अटैच कर ली थी और कुर्ती के योक का अगला हिस्सा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे और इसके साथ ही मैंने इसकी स्लीव्स का भी ये सिंपल सा डिज़ाइन बनाकर तैयार कर दिया है। इसके आगे मैंने एक इंच चौड़ी ब्लैक पट्टी लगाई है और उसके ऊपर दोनों तरह की laces. अब घेरे पर लगाने के लिए मैंने छः इंच चौड़ी पट्टी ली है। इस पट्टी की लंबाई आपको उतनी ही रखनी है जितना आपका घेरे की चौड़ाई होगी। यहाँ पर मेरे घेरे की चौड़ाई तकरीबन साढ़े तीन मीटर है, तो मैंने साढ़े तीन मीटर लंबी ही ये ब्लैक पट्टी ली है।
इस तरह से इसे मैं फोल्ड कर लूँगी और किनारे पर सिलाई लगा लूँगी और फिर हम अनारकली कुर्ते के घेरे के ऊपर इस पट्टी को लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने अनारकली कुर्ते के उल्टी तरफ से इस पट्टी को लगाना शुरू किया है। आप देख सकते हैं कि उल्टी तरफ मैंने इस पट्टी को इस तरह रखा है और किनारे पर सिलाई लगा दी है। जब हम इसको सीधा करेंगे तो इसका जोड़ सीधी तरफ आएगा। ये देखिए, अब हम यहाँ पर पट्टी को फोल्ड कर देंगे और एक सीधी सिलाई लगा देंगे। अब हम इस पट्टी को सीधा करेंगे इस तरह और ये जो जोड़ था इसके ऊपर हम ब्लैक धागे से ही सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद हम एक्स्ट्रा धागे और एक्स्ट्रा कपड़ा काट देंगे। तो ये पट्टी घेरे पर अच्छे से अटैच हो गई है और आप देख सकते हैं कि इसका जोड़ सीधी तरफ आया है। अब इसके ऊपर लेस तो मुझे लगानी ही थी, तो मैंने सोचा कि जोड़ मैं सीधी तरफ ही कर लेती हूँ ताकि जोड़ लेस से छुप जाएगा और घेरे में पिछली तरफ भी फिनिशिंग आ जाएगी। एक्स्ट्रा धागे पिछली तरफ नहीं नज़र आएंगे और इंटरलॉक करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए, इस तरह मैंने लेस लगा के इसको अच्छे से छुपा दिया है और जोड़ बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा। ये देखिए, अब लेस की दूसरी किनारी पर भी सिलाई लगा देंगे। लेस लगाते हुए मैंने ऊपर वाला धागा चेंज कर लिया था। लेस के कलर का धागा मैंने ऊपर की तरफ डाला था और नीचे की तरफ मैंने ब्लैक धागा यूज़ किया है। अब जितने भी एक्स्ट्रा धागे होंगे उन्हें हम अच्छे से काट लेंगे। और ये वाली लेस जो कि मैंने बाजू के ऊपर भी लगाई है और गले के ऊपर भी, अब इस लेस को मैं कुर्ती के ऊपर अटैच करूँगी। लेकिन क्योंकि मेरे पास ये लेस इतनी ज़्यादा नहीं थी तो मैंने सिर्फ फ्रंट वाले हिस्से पर ही इस लेस को अटैच किया है। ये देखिए, पूरे घेरे पर लगाने के लिए ये लेस मेरे पास पूरी नहीं थी, इसलिए मैंने सिर्फ हाफ घेरे पर ही इस लेस को अटैच कर दिया। अब एक और लेस मैंने ली है जो कि मैं यहाँ पर नीचे की तरफ अटैच कर रही हूँ। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने अपनी कुर्ती के प्रिंट के हिसाब से ही गोल्डन कलर सिलेक्ट किया है। आप अपनी कुर्ती के प्रिंट के हिसाब से गोल्डन, सिल्वर, कॉपर या कोई भी शेड ले सकते हैं मेटालिक लेसेस का। और इस तरह की लेसेस बहुत ज़्यादा महंगी भी नहीं आती और बहुत ही सुंदर सा एक हैवी लुक ऐड हो जाता है कुर्ती में। देखिए, दोनों किनारे पर सिलाई लगा के मैंने लेस को अच्छे से अटैच कर दिया है घेरे के ऊपर। बस अब घेरे को हम इससे ज़्यादा हैवी नहीं बनाएंगे। अब कुर्ती को मैंने यहाँ पर अच्छे से स्टिच कर दिया था, लेकिन मुझे ये थोड़ी थोड़ी खाली लग रही थी, तो मैंने सोचा कि मैं इसकी कलियों पर भी लेस लगा देती हूँ। लेकिन कुर्ती तो मैं पहले ही स्टिच कर चुकी थी, फिर भी मैं ये वाला रोल ले आई लेस का और मैं स्केच पेन से कुछ करने लगी थी तो मेरे हाथ पे ये कलर लग गया है, तो आप इसे इग्नोर कीजिएगा। अब ये वाली लेस मैंने तकरीबन 12 मीटर ली है क्योंकि मैंने 14 कलियों वाला फ्रॉक सूट बनाया है, तो मैंने मेजर किया था तो 12 मीटर लेस की रिक्वायरमेंट थी।
अब जो मैंने नीचे पहले से ही लेस लगाई हुई है, इसके बीच में थोड़ा सा मैं इस पतली वाली लेस को इस तरह दबा दूंगी और कलियों के ऊपर इस तरह से हम लेस लगाएंगे जोड़ के बिल्कुल ऊपर ऊपर। वैसे इस तरह की लेसेस आपको और भी ज़्यादा बारीक मिल जाएंगी बाज़ार में। अलग अलग टाइप के डिज़ाइंस अवेलेबल थे इस तरह की लेसेस में, पर मुझे ये वाली लेस सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। अब क्योंकि मैंने योक को पहले से ही घेरे के साथ अटैच कर दिया था तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी सिलाई खोल दी योक की, ताकि लेस को मैं आसानी से दबा के लगा सकूं कपड़े के नीचे। आप चाहें तो इस तरह से फोल्ड करके भी लेस को लगा सकते हैं, लेकिन फिर उसमें इतनी ज़्यादा फिनिशिंग नहीं आएगी, इसलिए मैंने सोचा थोड़ी ज़्यादा मेहनत करना ही ठीक रहेगा। तो मैंने सिलाई खोल ली और योक के नीचे मैंने इंटरलॉक पहले ही कर दिया था, तो सिलाई खोलने के बाद भी आपको नज़र नहीं आएगा कि कपड़ा अलग हो रहा है, क्योंकि नीचे की तरफ इंटरलॉक किया हुआ है। ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पर लेस को अच्छे से अटैच कर लिया है दोनों तरफ सिलाई लगा के। ये देखिए, यहाँ पर अच्छे से दो तीन बार सिलाई लगा के इसको पक्का कर देंगे। अब एक्स्ट्रा धागे काटेंगे और अब हम योक वाली साइड से इसको अच्छे से स्टिच कर देंगे इस तरह से। ये देखिए, यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है जिससे कि लेस कपड़े के नीचे दब गई है इस तरह। बिल्कुल इसी तरह से हम बाकी की कलियों के जोड़ पर भी लेस को अच्छे से अटैच कर लेंगे। ये देखिए, और इसके साथ ही अनारकली कुर्ती का ये सुंदर सा डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कि कितना डिसेंट सा ये डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा और इसमें कुछ और इम्प्रूवमेंट्स भी आप सजेस्ट कर सकते हैं कमेंट्स में। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.